विष्णु प्रभाकर Gaon Wale Reporter का आप सभी को नमस्कार है। विदेश भेजने के नाम पे ठगी ये कोई नया नहीं है और विदेश भेजने के नाम पे आम गरीब बेरोजगार जनता इस तरीके से फंस जाती है। विश्वास और विश्वास के साथ इतना बड़ा धोखा होता है कि उसके जीवन की सारी जमा पूंजी खत्म हो जाती है। मौजूद हैं जनपद कुशीनगर में और कुशीनगर पुलिस ने एक सराहनीय कार्य करते हुए एक ऐसे गिरोह का पर्दाफाश किया है जो विदेश के नाम पे भेजने के लगभग 40 से ज़्यादा लोगों को एक बड़े स्तर पे फ्रॉड किया था। अगर रुपए की बात करें तो लगभग 25 लाख से ज़्यादा के रुपए का फ्रॉड हुआ है। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है, शासन प्रशासन इतना जागरूक कार्यक्रम चला रही है, फिर भी आम लोग कैसे फंस जाते हैं। अब विश्वास में आने के बाद इनके साथ धोखा होता है। हम इन लोग से बात करेंगे, लेकिन वो विश्वास किस तरीके से लिया जाता है थोड़ा इसका जिक्र करना जरूरी है। आमतौर पे कुशीनगर पूर्वांचल के जिलों की बात करूं तो विदेश के भेजने के नाम पे एक स्कैम तो चलता ही है कि विजिटर visa पे भेज दिया जाता है और जो एजेंट होते हैं, जो दलाल होते हैं आम भाषा में कहें तो वह कहते हैं कि आप पहुंचिए, फिर वहां पे आपका डेट बढ़ जाएगा, फिर आपको काम करना पड़ेगा। कुछ लोग मजबूरी में पहुँच तो जाते हैं, फिर उसके बाद उनको छुप कर चोरी छुप के काम करना पड़ता है, यानी विदेश रहते हुए भी चोरी छुप के काम करना पड़ता है और कभी वहाँ की प्रशासन की नज़र पड़े तो इनको तमाम जुर्माना लग जाता है। पहली बात। दूसरी बात, इन दिनों विदेश भेजने के नाम पे एक नया ठगी होता है, वो मेडिकल के नाम पे होता है। आमतौर पे पच्चीस सौ रुपया मेडिकल लिया जाता है किसी पैथोलॉजी और किसी भी ब्लड जांच करने वाली संस्था से मिलके दो सौ रुपये तीन सौ रुपये दे के उसका मेडिकल हो जाता है। और पच्चीस सौ रुपये का गेम ऐसे किया जाता है कि जब एक बार इंटरव्यू होता है तो तीन से चार सौ लोग आते हैं। अब चार सौ लोग जब पच्चीस सौ रुपया देंगे तो उसका आंकड़ा क्या होगा। और ये जो लोग पच्चीस सौ रुपया देते हैं ये सोचते हैं सिर्फ पच्चीस सौ रुपया है, लेकिन ये पच्चीस सौ रुपया इंटू चार सौ कर दीजिए तो लगभग जो है हमेशा लाखों का गमन होता है और इन गरीबों के सपने टूट जाते हैं। किसी के सपने होते हैं, भाई की शादी करनी है, बहन की शादी करनी है, घर बनाना है, और इसीलिए बे-, बेरोजगारी के हालत में विदेश जाना चाहते हैं। आज पुलिस प्रशासन ने एक निस्तारण करते हुए चार लोग को गिरफ्तार किया है। क्या कुछ मामला समझते हैं, कहाँ के रहने वाले लोग?
देवरिया डिस्ट्रिक्ट।
देवरिया। कहाँ कहाँ के लोग हैं यहाँ पे?
यहाँ पे देवरिया, कुशीनगर, महाराजगंज और बिहार।
हाँ हम्म अच्छा, कितने लोग की संख्या होगी?
लगभग अस्सी या पचासी।
पचासी। अच्छा, आ, कौन पैसा लिया है, किस तरीके से पैसा लिया है, ये बता दीजिए।
रंजन कुमार सिंह अपने अकाउंट में पैसा लिए हैं।
हाँ।
मैं खुद बहत्तर हज़ार दिया हूँ, मेरा दोस्त भी बहत्तर हज़ार दिया है और एक दोस्त अभी भी बॉम्बे में फंसा हुआ है महतो मुरारी, वो भी बहत्तर हज़ार रुपये दिया है।
हम्म अच्छा, माने एक पर्सन से सत्तर बहत्तर हजार रुपया लिया जाता है। इस तरह से तो पच्चीस लाख से ऊपर का रकम हो गया।
हाँ, एक परसेंट से ज़्यादा होगा, सत्ताईस अट्ठाईस लाख का नियर अबाउट होगा।
अच्छा, आज पुलिस प्रशासन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चार अभियुक्तों को गिरफ्त किया है।
क्या एसपी साहब क्या आश्वासन दिए आप लोग को?
आश्वासन यही दिए हैं कि आप लोगों का पैसा मिल जाएगा और जल्द से जल्द मिलेगा, यही आश्वासन दिए हैं।
हाँ, आप कहाँ से आए हैं?
हम कुशीनगर से आए हैं।
अच्छा, गुलाब किस खुशी में रखे हैं?
वो मिला देने के लिए।
अच्छा, एसपी साहब को मिलने के लिए।
हाँ मिलने के लिए।
पुलिस ने ये अच्छा काम किया।
हाँ।
कितने दिनों से परेशान थे आप लोग?
हम लोग तो बहुत दिन से परेशान हैं।
आज थोड़ा उम्मीद जग गया है। आज उम्मीद उम्मीद तो जग गया है।
जग गया मिल जाए तब तो जग गया। हाँ कानून।
कहाँ के रहने वाले हैं भाई साहब?
मैं सिवान से हूँ।
सिवान से हैं।
जी।
कैसे आप लोग तो इसके पूर्व में भी विदेश गए होंगे, फिर कैसे फंस जाते हैं?
जी जी। सर क्या करें, दोस्त के साथ में कांटेक्ट किया, इन लोग से बात किया, इन लोग बुलाया हमको, मैं आया इसके पास, मेडिकल कराया, बाद में बोला कि आपका सिलेक्शन हो गया, मेरा ऑफर लेटर मिला, बाद में visa आ गया, फिर मेरे को बुला के पैसा ले लिए कैश, मैंने पैसा परमानेंट कर दिया।
अच्छा। अच्छा, हाँ, अच्छा, हाँ हाँ। तो ऑफर लेटर visa छप फर्जी, हाँ, इस तरीके से मतलब एक जो लगातार विदेश जाते हैं वो भी फंस जाते हैं, तो आम आदमी तो ऐसे फंस जाएगा।
जी जी। जी जी सर क्या करें, मैं दो बार बिजनेस किया हूँ, टेन ईयर्स टेन ईयर्स का एक्सपीरियंस है।
कितनी बार विदेश गए हैं? फिर भी फंस गए। टेन ईयर का एक्सपीरियंस है, फिर भी धोखे में आ गए। लेकिन सबसे बड़ी बात है, आप लोग प्रशासन सरकार इतनी जागरूकता कार्यक्रम चला रही है, किसी भी जो है ऐसे व्यक्ति के झांसे में न आए जो रजिस्टर्ड संस्था हो, जो विदेश भेजती हो, उन्हीं से संपर्क करें। ऐसे अनजान व्यक्ति जो टूर एंड ट्रेवल्स कंपनी के नाम से एक ऑफिस खोल देते हैं, इंटरव्यू करा देते हैं, बाद में लूट के चले जाते हैं, फिर रोते रहते हैं, पुलिस प्रशासन की दुहाई देते रहते हैं। तो सबसे बड़ी गलती तो आप लोग की है ना।
जी जी गलती तो है सर।
तो इतनी जानकारी होने के बावजूद भी कैसे फंस गए?
अब सर इसमें क्या बताएंगे हम सर, नसीब जिधर लेके जाए।
अच्छा, एसपी साहब ने क्या बोला है?
ऐसा बोले कि ये मिल जाएगा पैसा आप लोग को, आप लोग शांति रखो, पैसा आप लोग को मिल जाएगा।
अच्छा, पैसा मिल जाएगा। कहाँ से हैं भाई साहब? कहाँ से हैं भाई साहब?
कुशीनगर।
कुशीनगर। आप कहाँ से हैं भाई साहब?
सर गोपालगंज से हैं।
आप कहाँ से हैं भाई साहब?
कुशीनगर जिला।
आप कहाँ से हैं भाई साहब?
कुशीनगर।
आप कहाँ से हैं भाई साहब?
महाराजगंज।
तो ये लगभग चालीस से ज़्यादा लोग हैं, कोई कुशीनगर का है, कोई महाराजगंज का है, कोई सिवान का है, कोई गोपालगंज का है। सवाल बड़ा ये है कि किस तरीके से झांसे में लेके ये एजेंट, ये दलाल उन गरीबों को जो किसी बड़ी मुश्किल से सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपया व्यवस्था करते हैं और तमाम उनके सपने होते हैं, लेकिन विदेश भेजने के नाम पे इस तरीके से ठगी होती है, कभी विजिटर visa देके, कभी मेडिकल के नाम पे, और ये ठगी चलती रहती है। कुशीनगर पुलिस प्रशासन एक्टिव है, लगातार इन मामलों का जो है निस्तारण कर रही है और उजागर भी कर रही है। अब देखना है इन लोग का मामला कब तक निस्तारण हो जाता है। खैर, आज इस मामले में चार लोग को गिरफ्तार किया गया है और आगे क्या कार्रवाई होगी आ, पुलिस तय करेगी। इस पूरे मामले पे एसपी कुशीनगर धवल जायसवाल जी ने बातचीत करते हुए मीडिया से बताया कि
जनपद कुशीनगर में थाना कसिया, स्वाट सर्विलांस और साइबर टीम ने एक सराहनीय कार्य करते हुए अंतर्राज्यीय साइबर ठग गिरोह का पर्दाफाश किया है। इसमें कुल चार अभियुक्तों की गिरफ्तारी हुई है, जिनके नाम मुकेश रावत, प्रिंस कुमार, संतो मंतोष तिवारी और संजीव गुप्ता हैं। इनके पास से सात लाख रुपए से अधिक कैश बरामद किया गया है। अपराध में प्रयुक्त तीन लैपटॉप बरामद किए गए हैं। बाईस पासपोर्ट जो इन्होंने बंधक बना के रखा था वो बरामद हुआ है। इसके अलावा तेरह मोबाइल फ़ोन, चालीस कूटरचित मोहरे, उनतालीस फर्जी सिम कार्ड, बाइक, तेईस ऑफर लेटर, इस तरह के तमाम फर्जी जो डॉक्यूमेंट्स हैं, तमाम जो इनके डिजिटल इक्विपमेंट्स हैं, जो इनको इस तरह के कूटरचित फर्जी दस्तावेज बनाने में सहयोग करते थे, वो सारी बरामदगी की गई है। इनके अपराध करने का तरीका ये था कि ये जो सामान्य व्यक्ति थे उनको फर्जी तरीके से विदेश भेजने के नाम पे और फर्जी तरीके से विदेशों में नौकरी दिलवाने के नाम पे ठगी का काम किया करते थे। ये उनसे पहले पैसे लिया करते थे और एक अनुबंध के तहत उनको बाहर भेजने के लिए उनको कूटरचित तरीके से ऑफर लेटर, ज्वाइनिंग लेटर दिया करते थे। साथ ही साथ फर्जी तरीके से उनको विदेश भेजने का जो टिकट था वो भी दिया करते थे। और जब व्यक्ति को वो फर्जी तरीके से डॉक्यूमेंट मिलता था और उसका पेमेंट उसको हो जाता था, लेकिन जब वो एक्चुअल जगह पे पहुंचता था तो वैसी कोई स्थिति नहीं होती थी। तो इस प्रकार से एक ये डिटेल पूरी प्रक्रिया थी जिसके तहत वो भोले भाले लोगों को ठगी का काम करते थे। इसमें कुल चार लोगों की गिरफ्तारी की गई है और इसमें जितना भी डाटा हमारे पास रिकवर हुआ है उसकी जांच पड़ताल की जा रही है। इनके जो अकाउंट्स थे उनको फ्रीज करा दिया गया है और इस सराहनीय कार्य के लिए पूरी टीम को मेरी तरफ से पच्चीस हज़ार रुपये के पुरस्कार की घोषणा की गई है।